अधिकारियों की हर्ताल की वज़ा से ठप पड़ा हुआ है दिल्ली के अंदर दिल्ली की सरकार जो एक अनुकरणिये काम कर रही है जिसका उदाहरन पूरी दुनिया दे रही है वो चाहे हमारे महला क्लिनिक का मॉडल हो या हमारे एजूकेशन का मॉडल हो स्कूलों का या फिर बिजली आधे दाम पर हमने करके दिखाया पानी मुफ्त दे कर दिखाया हम दिल्ली की जनता के हित में काम करना चाहते हैं जुकी वालों के लिए गरीबों के लिए आम आदमी के लिए काम करना चाहते हैं और दिल्ली के अंदर एल जी के एल जी को हत्यार बना कर नरेंद्र मूदी जी की सरकार दिल्ली के काम को ठप करना चाहती है और ये हमारा सीधा आरोप है कि ये सब कुछ जो दिल्ली में खटित हो रहा है इसके लिए कोई और जिम्मेदार नहीं है एल जी एक मोहरा हो सकते हैं एल जी एक कटकुतली हो सकते हैं लेकिन मास्टर माइंड नरेंद्र मोदी जी है जिनके इसारे पर दिल्ली के सारे कामों को धब कर दिया गया है पिछले चार महीने से हमारा गुनाह क्या है अरविन केजरीवाल जी पिछले 20 घंटे से एल जी के आवास पर क्यों बैठे हुए हम क्या माँग कर रहे हैं हम कोई अपने लिए जमीनकी मांग नहीं कर रहे हैं हम कोई अपने हितों की लड़ाई नहीं लड़ रहे हैं बलकि हम यह कह रहे हैं कि जुकियों में जो विकास के कार्य हैं वो ठप पड़े हुए है अनथ्राइस कॉल नीज के अंदर जो सडकों के पानी के विकास के जो भी काम है वो पूरी तरीके से ठप पड़े हुए है हम य काम पिछले चार महीने से अधिकारियों ने किया है ना महला क्लीनिक बन पा रहे हैं ना उसमें डॉक्टरों की न्यूपती की हमको अनुमती मिल पा रही है कि दिल्ली के अंदर रासन की जो धांदली हो रही थी रासन के नाम पर जो लूट हो रही थी चोरी हो रही थी उसको रोकने के लिए उसको खतम करने के लिए आम आदमी को सीधे उसके रासन का हक मिल सके इसलिए हम रासन की होम डिलिवरी करना चाहते हैं खर घर रासन पहुचाना चाहते हैं लेकिन उस फाइल पर भी रोक लगाकर अधिकारी एल जी मो उना मुलेनी जडाह बताईए, एक चुनी हुई सरकार, सरसड विधायकों के प्रचंड बहर्मत से चुनी हुई सरकार. उसका सिर्फ इतना गुना है कि वो जंता के हकंपे काम करना चाहती है, जंता की तरक्की और वीकास के लिए काम करना चाहती है, दिल्ली वालों के लिए काम करना चाहती है। करा रहे हैं, किसे बावजूद, आपको कुछ भी हासिल नहीं हो रहा है, हाँ एक काम आप जरूर कर रहे हैं, दिल्ली की जंता को आप दुखी कर रहे हैं दिल्ली की जंता जिसने साथ मेंबर ओफ पार्लिमेंट आपके जिताए उनको आप दुखी कर रहे हैं उनको आप परेसान कर रहे हैं आपने पूल राजी के दर्जा देने का वादा किया दिल्ली की जंता से उसके साथ आपने बैठे हुए हैं उनके समर्थन में यहां पर भी प्रोटेस्ट चलना है और दूसरी जगों पर भी लगातार आम आदमी पार्टी के पक्ष में दूसरे दल के भी लोग समर्थन के लिए आगे आ रहे हैं हमारी यह लड़ाई खतम होने वाली नहीं है हम चुप और खामोस नही बैठेंगे दिल्ली के अंदर दिल्ली के लोगों की हग की लड़ाई अर्विंद केजरिवाल जी यह दफ्तर में बैठेंगे आवास पर बैठके लड़ रहे हैं और सड़क पर हाम आदमी पार्टी के कारे करता उस लड़ाई को लड़ेंगे इस बार फैसला होना चाहिए बार बार आप तरकाने की जो एक प्रवित्ती आपने अपना रखी है और एल जी साथ के भी मजबूरी है जो आदेश उनको उनके आका नरेंदर मोदी जी की ओर मिलेगा वही काम उनको करना है तो इसलिए एक दिल्ली की एक्ची हुई सरकार को जो चलने नहीं दिया जा रह हम खामोस नहीं रहेंगे हमारी लडाई जारी रहेगी पिछले 20 घंटे से अर्विंद केज रिवाल जी बैचे हुए है यहां पर आंदोलन हमलों का चल रहा है आगे जैसी भी प्रगेती होती है अगर आईयस अधिकारियों के हर्ताल खतम होती है अगर दिल्ली के अंदर र से उस्ते पहले अब तक कोई ऐसी बात नहीं है कि मुख्य मंत्री LG साहब के यहां बेठे हुए है तब से कई बार अब तक LG आफिस से और IES अधिकारियों की यूनियन की तरफ से इस परस रिलीज आ रहे है और उसके अंदर मज़ेदार बात यह है कि एजी ऑफिस और आइयस एसके परैश भी रिलीज जो है वह लगबग समानता रहे है ऐसा लगए हाला कि अनिल बैजल पुराने बाबू रहे हैं, मगर प्रेस रिलीस भी अनिल बैजल ही बनाएंगे, इसका हमें विश्वास नहीं, बार बार आईएस अफसर एक बात को दोहरा रहे हैं कि हम काम पे नहीं आएंगे, मगर हम स्ट्राइक पे नहीं, इसका क्या कारण है, इसका कारण यह है कि आईएस अफसरोक की जो कोड ऑफ कंडक्ट है, इसके अंदर साफ तोर पे लिखा हुआ है कि आईएस अजिकारी एक दिन तो बहुत दूप की बात है, एक घट्टे के लिए भी हड़ाल पे नहीं जा सकता, और इस कोड ऑफ कंडक्ट के अंदर रूल हुआ है, ना सिर्फ काम पे ना आना, इसके अंदर सारी डेफिनेशन लिख हुए है, इसमें बताया गया है, कि सिर्फ उस चीज़ कोई अड़ताल पे नहीं कहा जाएगा, कि कोई आईएस अधिकारी दबतर ना आ जाए, पेंग डाउन स्ट्राइक, स्टे इन स्ट्राइक, टोकन स्ट्राइक, सिंपथेटिक स्ट्राइक, यहां तक कि वो स्लो स्ट्राइक, मतलब कि जब अधिकारी यह कह देंगे कि थोड़ा दीरे चलेंगे, थोड़ा दीरे काम करेंगे, उसको भी भारत सरकार के कानून में लिखा है, ओडर में लिखा है, कि वो स्ट्राइक की ड इसके लिए आई एस अधिकारियों को बाकाइदा शो कॉस्ट नोटिस और मेमो दिये जा चुकी है जैसे कि यह शो कॉस्ट नोटिस आई एस एससेशन की सेकेटरी मनीशा सक्सेना जी को दिया गया है एक और शो कॉस्ट नोटिस मनीशा सक्सेना जी को अपने वाट सेफ करने पर दिया गया जिसमें ना सिर्फ उन्होंने फुद आने से मना किया बल्कि जूनियर अफसरों को भी भड़ताया कि आप भी दिल्ली सरकार के कामों में दिल्चस्पी ना लगए इसके अलावा एक और है जो मनीशा सक्सेना जी को मेमो दिया गया मंत्री जी ने दिया है एक और मेमो है यह सतेंदर जहन ने डिएस आईडीसी के सेकेटरी मौन जीत सिंह को दिया है जिसके अंदर उन्होंने अनौधराइज को लोनियों में सड़कों के काम को टब कर दिया था इस तरीके से दर्जनों मेमो और शोको जोटिस आईएस अफसरों को दिये जा चुके हैं यानि कि आ प्रियों द्वारा बताया जा चुका है कि आप लोग स्ट्राइक पे हैं हमारे इस अफसरों की एस्सेशन से एल जी साहब से और प्रधानमंत्री कार्याले से पांच बिलकुल बेसिक सवाल है बड़ी-बड़ी प्रेस रिलीस देने से अच्छा है कि वो इन पांच सवालों क्या यह सच नहीं है कि काम को स्लो करना भी स्ट्राइक की परिवाशा में आता है सवाल नम्बर एक नोट ट्रू देट स्ट्रॉइंग डाउन वर्क इस आल्सों आप स्ट्राइक अंडर आईएस और पीसेएस ऑफिसर्स कंड़ को सवाल नम्बर को मीटिंग्स को बाइकोट करना क्या हर्ताल में नहीं आता है एक पर वाँ बोलो है इस बाइकोटिंगे मीटिंग्स ऑफ दे मिनिस्टर नॉट इंक्लोड इंड़ स्ट्राइक नम्बर ती कोट के आदेश पर भी हाई कोट के आदेश पर भी अगर अफसर फील्ड इस्पेशन पर नहीं जा रहे है तो क्या वो हर्ताल पर नहीं आता है इस इस बाइश पर नहीं आता है और तीसरा और बड़ा एहम सवाल है अफसर जब स्ट्राइप पर जाएंगे या कोई भी मिसकंड़क्ट करते हैं तो उनके खिलाफ एक्शन लेने की कारवाई करने की जिम्मेदारी क्या एलजी की नहीं है कि इस एलजी नॉट दिसिपिनरी अफॉर्टी तो टेक एक्शन अगेंस अगेंस अफिसर्स पर मिसकंड़क्ट एंडेर कंड़क्ट अगेंस अगेंस दरूट ऑफ सीचियस और आईएस और पांचवा और सबसे बड़ा सवाल यह है कि मंत्रियों ने और मुक्यमंत्री ने लिखिट में शिकायत की कि आईएस अफसर स्ट्राइक पे हैं हड़ताल पे हैं चार महीने में एलजी साहब ने अब तक किसी भी अधिकारी के उपर क्यों कारवाई नहीं की एजी साहब यह बात बताएं दिल्ली की जनता को बताएं कि यह काम क्यों नहीं हुआ अब मैं आतिशी जी से कहूंगा कि वो कुछ उधारन रखे कि कि किस तरीके से आईएस अफसर ना सिर्फ खुद काम कर रहे हैं बल्कि जूनियर अफसर्स को भी काम करने से रोक रहे हैं अब मैं आईएस असवीशन की फ्रेस रिलीज आई थे आईएस असूसी ने अपनी प्रेसे लीज में कहा कि हम स्ट्राइक बन नी हैं हम उनसे यह पूछना जाते हैं कि काम ना करना क्या स्ट्राइक नहीं होती है और अब कई ऐसे उधारण सामने आ गए हैं कि जो पिछले 112 दिन जब से IES असकर स्ट्राइक पर हैं तो किस तर्हा से काम दिली के टैक्स पियर के पैसे से दिली के आम इंसान के हिख नो कि रुकई हुए पर दिली में रहने वाले सब लोगों को पता है कि पछले कई सालों से सीगनेचर बिज का गाम फ्लो चन रहा था पिछले कुछ महीनों में उसे एक्सपडाइट करने का छे महीने में प्रयास किया गया थाइकोट के आदेश की बावजूर जब मंत्री टूरिजम मिनिस्टर, चीफ मिनिस्टर सिगनेचर बिज को इंस्पेक्ट करने जाते हैं तो एक भी IES असर उनके साथ नहीं जाता है PWD के सेकरेटरी और टूरिजम के सेकरेटरी और फाइनस सेकरेटरी कई महीनों से फाइल फाइल खेल रहे हैं पेमेंट जो जाना है डिपार्टमेंट को जा नहीं रहा हर हफ़ते एक चिथ्थी लिख के भेज देते हैं कि आज PWD ने चिथ्थी टूरिजम को भेज दी टूरिजम लिख के भेजने ना है कि हमने फाइनस को भेज दी मंतरी जब रिव्यू मीटिंग तीनों डिपार्टमेंट की बुलाते हैं तो एक भी अफसर नहीं जाता सिगनेचर ब्रिज का जो खर्चा रोज रोज बढ़ रहा है उसके पैसा दिल्ली का टैक्सपेयर दे रहा है इन आई ऐस अफसरों को तो हर महीने अपनी तंख़ों मिल रही है दूसरी बाद दिल्ली सरकार को कुछ बसे स्ट्रोक्योर करनी है हर साल ये चर्चा होती है कि बस इस प्रोक्योर्मेंट स्लो चल रहा है प्रोक्योर्मेंट का मामला दिल्ली हाई कोट पहुचता है प्रांसपोर्ट कमिशनर को कई प्रयासों के बावजूद फोन करने के बावजूद, मेसिज देने के बावजूद, पॉल करने के बावजूद, मीटिंग पे बुलाने के बावजूद ट्रांसपोर्ट कमिशनर दिल्ली हाई कोर्ट में ब्रस्ट अप्योर्मेंट पे एफिडेविट नहीं फाय करते तीसरी बार दिल्ली सरकार के एडुकेशन डिपार्टमेंट ने प्रकलिया शुरू करी है कि हर साल गर्मियों की छुपियों ने स्कूलों को गाइप वॉश किया जाएगा हम सबको पता है कि तीन साल पहले क्या खालत भी दिल्ली के सरकारी स्कूलों चे महीने से इसकी रिव्यू प्रोसेस चल रही है पी डब्यूटी फाइनांस और एडुकेशन के साथ परंतु चार महीने से जब से आई एससर स्ट्राइक पे गए हैं हर हफते हर मंडे को लिखके भेज देते हैं परंके पी डब्यूटी ने फाइनांस को भेज़ती फाइनांस ने फाइल एडुकेशन को भेज़ती आज गर्मियों की शुटियों को शुरूर हुए एक बढ़ना हो गया है वाइड वाश तो दूर कहीं भी किसी एक स्कूल में प्रेंट कर दपा सक नहीं आया है चौती बार दिल्ली में पुल्यूशन एक बहुत बड़ा मुद्दा है जिसके लिए एंवार्मेंट मिनिस्टर जो जो हम कदब उठा रहे हैं उसके लिए वीगली रिव्यू मीटिंग करते हैं क्योंकि उसमें बहुत देपार्टमेंट इन्वाल होते हैं आज पुल्यूशन कंट्रोल के सारे मामले ठब हैं क्योंकि डिपार्टमेंट जैं दूसरे के साथ बैठने को दल्यार नहीं हैं पुछी बार दिल्ली में बहुत सारी अनौथराइस कॉलनीज हैं जिनके लिए वहां पे पानी के काम, सीवर के काम, वहां पे सड़क के काम के लिए इस बार बज़ेट में पैसा पास हुआ है परंप तु जो ।डि Jetzt И.D.C. डिपार्टमेंट है उसने चार महीने से काम ठब्भट क्वाया है बजट होने के बावजूद, बजट दिल्ली असेम्बली में पास होने के बावजूद, पैसा डिपार्टमेंट में होने के बावजूद, एक भी डिवेलस्मेंट वाउज अनौथराइस गॉदूदी में शुरूर नहीं हुआ है IES Aster अपनी प्रस रिलीज में कहते हैं कि हम काम कर रहे हैं, हमने बजट में सेशन में बजट पास करवाया, हमारा उनसे सवाल यह है, बजट तो आपने पास करवाया, परन्तो आपकी स्ट्राइक की वज़ए से बजट का एक भी पैसा, जो दिल्ली के टैक्सपेर का पैसा है, जो दिल्ली के आम इंसान के हित्मे डिवेलफमेंट वॉक्स पूने थे, वो एक भी काम नहीं हो रहा है, तो बजट पास करवाने का क्या फायदा है, अगर आप दिल्ली के जन्ता के काम खश करके बैठे हुए, ऐसा लग रहा है कि उन्होंने बजट सिर्व अपनी तंखा क को रहा है, तो दिल्ली में आईएस असोसियेशन रोज ट्वीट कर रही है, प्रेस रिलीज निकाल रही है, इस मश्ट है कि उनके पास ना से वेलजी ऑफिस का बल्कि प्राइम मिनिस्टर ऑफिस का दाकिंग है, क्योंकि जिन जे नफसरों ने दिल्ली में काम रोका है, उन आप दिल्ली में कोई काम क्यों नहीं होने है? यह नो में हैं और बतों काम अंत्य जन आउट में से लिए इस में मेरतनों एक आम सवाल में ही मेरा जवाब है, वह कहा रहा है कि हम कोई हरताल पर नहीं है, और दूसरी तरफ कहरा है कि हरताल को कि अपनी ही बात में वो कह रहे हैं और उसको खतम करने के लिए को सकारात्मक्त पहल नहीं की गई मगर हम अर्थाल पर नहीं है आप लोगों को विवकुव समझते मैंने तो आप वह उधारण जेके बताया और आतीसी जी ने और सौरब जी ने बहुत डीटेल में बताया कि किन-किन विभागों के कौन-कौन से महत्पूर काम रुके हुए है और अगर आपको जुगी बस्तियों का अनेत्राइज कॉल इसका काम महत्पूर नहीं लगता सडके बनना वहाँ जरूरी नहीं लगता अगर आपको महला क्लीनिक परना जरूरी नहीं लगता वहाँ पर डॉक्टरों की न्यूकती जरूरी नहीं लगती रासन की होम डेलिवरी जरूरी नहीं लगती और सीसी टीवी कैमरा लगना जरूरी नहीं लगता तो फिर काम ठप कैसे होता है आप जरा मुझे बता दीजिए सारे काम आपने ठपकर रखें आप स्कूलों के अंदर वाइट वास कराने के लिए तयार नहीं है बच्चों के साथ आप अपनी दुस्मनी निभा रहें मोदी जीत दिल्ली सरकार से इसकदर दुस्मनी निभाने पर लगे हुए उनको छोटे बच्चे अच्छे वाइट वास करे हुए कमरे में पढ आज जो हमारे राज्यसभा के सामसद हैं उनको भी मैंने संपर किया उनको भी बातचीत किये टी राजा जी जो CPI के हैं उनको भी मेरी बातचीत हुई है उनको भी दिल्ली के हालात से उगत करा है सीता राम याचुरी जी को फोन किया था उनसे बाचीत नहीं हो पाई है उनसे भी संपर करने की मैं कोसिस कर रहा हूँ तो जितनी दूसरी political parties हैं उनसे भी हम लोग अपनी पीड़ा की विथा बताएंगे कि किस तरह से दिल्ली के लोगों के सब नाइंसाफी हो रही है ये मोदी जी के मानसिक दिवालिये पन और हिटलर साही से दिल्ली की जनता कब तक सफर करेगी कब तक पीड़ा छेलेगी कब तक इन अधिकारियों का जुल्म सहेगी ये दिल्ली के लोग जानना चाहते हैं आप कब तक गुस्मनी निभाएंगे और कब तक इस हिटलर साही की मानसिक्ता से मोदी जी आप काम करेंगे आप पताईगे दिल्ली फुल स्टेट नहीं होते हुए भी तक तक काम किया जब कांग्रेस की सरकार थी राज्य और केंद्र दोनों में कांग्रेस की सरकार थी और आप सीला दिक्षिट जी की बात को आज बार बार कोट कर रहे हैं क्रिपा करके उनके कारेकाल में एल जी के द्वारा जो उनके कामों में बाधाएं उठाई गए लगाई गई उसको जड़ा पढ़ लीजिए और उसको जड़ा मीडिया पर दिखाईए और अगर सीला दिक्षिट जी को ये लग रहा था कि दिल्ली बहुत अच्छा राज्य है और सब कुछ सीख्री क्रहं से संचालित हो रहा है अगर ऐसा नहीं लग रहा था सब यहां पे वंगल भवन सब चल रहा था तो फिर उसको उसी साब से चलने देते आप धिली को सब भी थी लेकिन क्या है कि आम आदमी पार्टी की सरकार को टार्गेट मैंने तो आपको बताया सीवी आई के इतने चापे किसी देश की एक भी सरकार के खिलाफ बता दीजे पढ़े हो एसीवी की इतनी जाज किसी सरकार के खिलाफ हुए हो जरा बता दीजे मिलता कुछ नहीं आपने राजिंदर कुमार जैसे आईयस अधिकारी को बुला के पांस दिनों तक गालियां दी शर्म नहीं आती मोदी जी को अपनी सीवी आई छोड़ रखा तोते को आप हर दिन दाना चुगने के लिए कहीं आप महला क्लीनिक पे भेज़ देते हैं कहीं जलबोर्ड में भेज़ देते हैं आपका तोता कहां कहां जाएगा लेकिन इन तोतों को यह समझना चाहिए कि मा अच्छे बताइए आप सतेन जहन की बेटी के खिलाब आपने दो साल तक जाच की और कुछ नहीं मिला उसका जो मान सम्मान गया उसको कैसे आप वापस करेंगे यह सब बहुत बढ़ा सवाल है यह कोई खुशी से नहीं चलना पड़ रहा है यह वेदना के कारण और हर काम में जो बाधाय हम लोग जिसका सामना कर रहे हैं उसके कारण करना पर रहा है चार महीने से जो हम बार-बार चिठ्षियां लिख रहे हैं चार हैं अनुरोध कर रहे हैं निवेदन कर रहे हैं ऐसा मालूम पढ़ रहा है कि दिल्ली के मुख्य मंत्री और दिल्ली के जितने चुने हुए विधायक हैं मंत्री हैं वो तो याचक की मुद्रा में हो गए हैं और यह सब महाराजा हैं एक महाराजा मोदी जी हैं दूसरे महाराजा आनिल बैजल हैं तीसरे महाराजा अविच्छा हैं चौथे महाराजा यह आया सविकारी हैं यह राजा है हम लोग घुटना टेक के इनके सामने खड़े हैं मालिक यह कर दो मालिक वो कर दो ऐसे थोड़ अलग अलग जगों से जहां आएं वहां भेजेंगे लेकिन अभी जो पीडा है उसको लेकर हमारी लडाई चले जब बोर्ड और चल बोर्ड और महुला के लिए गोटाले में जाश शुरूर की तक पूरा पूरा कीजिए तो उसी दिन केद्रिवाल जी को यह याद आया है कि अच्छे ट्वीट है लेकिन मेरा सिर्फ इतना कहना है कि हर दिन रोज एक नया मुकत्मा कीजिए रोज एक चांच सुरू कीजिए आपको मिलने वाला कुछ नहीं है क्योंकि दिल्ली की सरकार हिंदुस्तान की सबसे इमांदार सरकार है और सतर साल की आजादी में जंता के हित में सबसे ज़्यादा काम करने वाली सरकार है आपने कहां प्याज घोटाला हो गया दिल्ली में आस तक कुछ नहीं निकला आपने कहां महला क्लीनिक में गड़वरी हो गई कुछ नहीं निकला आपने का सतेंजन की बेटी की नियूपती गलत हो गई, कुछ ने निकला, आपने का राजंदर कुमार सबसे भरस्तम अधिकारी है, कुछ ने निकला, तो प्याज का गोटाला बोल दिया, तो जब सुबा से साम तक सिर्फ बोल नहीं है, तो कुछ भी बोलते रहो, कोई भी ज सब्सक्राइब करें दिल्ली पुलिस का क्या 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 काम करने का तरीका है चार सो मामलों में एक मामले में कारवई करती है रेकॉर्ड है पढ़ लेना जाती हैं, लाखो के स्पेंडिंग है दिल्ली पुलिस के पास जिसमें चार सो मामले में एक मामले में कारवाई कर लेकिन आम आदमी पार्टी के मामले में मैंने आकड़ा निकाला हंडेट परसंट कारवाई है मुख्यमंत्री के खिलाब कोई चौराहे पे चलता हुआ आदमी एक खाली अप्ली केसं दे दे दसकत भी न करें रात उसको घर से पकड़ के लाएंगे दसकत करवाएंगे रात को तीन दिया और सुब अच्छे बजी यहां पहुँच जाएंगे चार घंटे जाज करने के लिए तस गाड़ियों में तो यह जो दादा की वर्दी की दिखा रहे हैं लोग यह ज़्यादा दिन चलने वाली नहीं है आपके धर्णे से लग रहा है कि विवाद और ज्यादा बढ़ गया है आपकी तरफ से क्या पहल की जाएगी क्या पहल आप करना चाहरें पहल अब हमको बिल्कुल नहीं करना है हमने तो बार बार निवेदन अनुरोद मिलकर पत्र देना सारा कुछ अपना लिया है अब जो